ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके पास है, कुछ समरी देख लीजिए, क्यों नहीं पास होंगे सर? अच्छे स्कोर 60 प्लस का मैं दावेदारी, और किसने लिखा है प्रोज में भी और पोएट्री में भी, ये दोनों को आप रट लीजिए, बिल्कुल आपको याद होना चाहिए। ये क्वेश्चन पाँच नंबर का आएगा ही है, हंड्रेड परसेंट।
हम्म,
चार चीज़ मैं नोट करवा देता हूँ, अगर वो नोट करना चाहते हो नोट कर सकते हैं।
हाँ हाँ। बिल्कुल आप नोट
पैसेज, पैराग्राफ, एप्लीकेशन, नोटिस, ये सबको बिल्कुल तीन चार बार देख लीजिए आप, ये छोड़ना ही नहीं है, अगर छोड़ दिए तो फिर दिक्कत हो जाएगा।
हम्म, हम्म, नमस्कार, मैं हूं रिंकेश कुमार और आप देख रहे हैं SM News Live. मैं अभी बिहार में हूं और बिहार में इंटरमीडिएट का एग्जाम शुरू हो चुका है। बिहार साथ में आप एक मेहमान देख पा रहे होंगे, ये बच्चे के लिए खास है जो एग्जाम देने वाले हैं।
और हमारे बोर्ड का
मैं आपको बता दूं, हमारे साथ में है mister Kumar sir, English academy के ट्रेनर हैं आप। तो स्वागत है सर SM News Live में आपका।
Thank you so much SM News Live, specially Rinkesh ji, thank you so much.
sir, आज का जो सेशन है, आज जो हम लोग आज जो इंटरव्यू करने का जो पर्पस है वो अभी बच्चे के लिए, बच्चों के लिए कम ही समय बचा है, तो कम समय में क्या ऐसा पढ़े, क्योंकि सर आप ट्यूटर हैं, आप पढ़ाते हैं और आप 12th के बच्चों को ट्रेन भी किए हैं।
आपको भी पता है जी जी।
इस बार भी कई बच्चे, पिछले बार भी कई बच्चे आपके पास हुए हैं, अच्छे मार्क्स से पास हुए हैं। तो मैं बस यही जानना चाहता हूं कि बच्चे कम समय में क्या पढ़े कि बच्चे अच्छे से पास कर जाए।
देखिए, सबसे मैं शॉर्ट ट्रिक अगर देखना चाहूँ तो देखिए, अंग्रेजी में कहावत है, there is nothing for shortcut. दुनिया में लाइफ में आगे बढ़ने के लिए शॉर्टकट कुछ भी नहीं है, और मुझे लगता है कि अगर जो कोई शॉर्टकट अपनाता है ना, उसके लिए शायद वो मुकाम हासिल नहीं हो पाएगा।
हम्म,
एक होता है सर पास हो जाना, पास कर जाना, एक होता है मेंटल, एक होता है कि हमें नॉलेज। नॉलेज एक डिफरेंट चीज़ है और एक शॉर्टकट ट्रिक अपनाना अलग चीज़ है। आपने जो सवाल करा है ना सर कि कम समय में बच्चे, बिल्कुल बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके जहन में ये क्वेश्चन है कि हम पास कैसे कर जाएँ। तो मैं आपको बता दूं कि बुक की अगर बात करते हैं, टेक्स्ट बुक की बात करते हैं सर, उसमें दो बुक है, ठीक है।
हम्म, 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 ठीक है, हाँ।
सबसे पहले मैं बता दूं, उसमें टोटल 11 चैप्टर, सॉरी 21 चैप्टर्स है।
हम्म,
एक में है 11 चैप्टर, एक में है 10 चैप्टर्स। अगर प्रोज की बात करें तो प्रोज में सर इलेवन है और पोएट्री में शायद 10 है, राइट। तो ये टोटल 21 हो गया है। टोटल 21 चैप्टर से ही सवाल पूछेंगे, उसी से आपको प्रिपरेशन करना है। बात रहा राइटिंग स्किल, बात रहा ग्रामर पार्ट्स, तो मैं आपको बता देता हूं सर कि सिलेबस को सबसे पहले समझना बहुत जरूरी है। बच्चे को बच्चे को ये पता नहीं है कि हमें पढ़ना क्या है, हमें एग्जाम में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर किया जाए।
हाँ, सिलेबस को थोड़ा सा बिल्कुल।
तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ सर, बच्चे स्किप कर जाते हैं ये पैराग्राफ, पैराग्राफ जो होता है, essay writing, application, notice, message, ये सब में एक्यूरेट नंबर मिलता है सर।
हम्म, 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 जी जी।
अगर बच्चा एक दो बार प्रैक्टिस कर ले, स्पेशली मैं सजेस्ट करूंगा जैसे कि उनके पास सैंपल पेपर्स होगा, सैंपल पेपर को भी वो रिवीजन कर ले, जितने भी सैंपल पेपर्स है ना रिवीजन कर ले, उसमें पाँच छः साल का बैक क्वेश्चन दिया गया है, प्रीवियस क्वेश्चन दिया गया, उसको एक बार गो थ्रू कर ले।
हम्म, हम्म, हम्म,
बिहार सरकार कहाँ से क्वेश्चन पूछती है? एक ही सैंपल पेपर से नहीं बल्कि एक ही बुक से पूछती है। वही बुक, बुक चेंज थोड़ी हुआ है सर, बुक चेंज होगा तो पैटर्न जैसे ही चेंज होगा सर आप लोग को मैसेज पता चल जाएगा, हम लोग को पता चल जाता है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो अभी आपको क्या करना है, जो ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी इक्कीस, मतलब ये जो इक्कीस चैप्टर्स है ना, जैसे प्रोज और पोएट्री, तो प्रोज पोएट्री में क्या है कि समरी को देख लीजिए, समरी प्रोज से भी पाँच नंबर पूछेगा और पोएट्री से भी पाँच नंबर का पूछता है।
हम्म, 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 हम्म,
उसके बाद जैसे कि आपको द अर्थ ले लीजिए, द अर्थ है, आ, आ, उसके बाद इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर जो महात्मा गांधी लिखा है, ये सब वीवीआई है। ये मतलब समझिए कि इससे क्वेश्चन आने की संभावना है 99%, ठीक है। जैसे कि आप देख लीजिए a song, a song of myself, इस तरह से कुछ है, मैं भूल रहा हूँ सर उस कॉन्सेप्ट को।
हम्म हम्म।
फिर मैं आपको बताता हूँ ग्रामर सेक्शन में देख लीजिए, तो ग्रामर सेक्शन में थोड़ा बहुत टेंस से दो नंबर का तीन नंबर का पूछता है, नैरेशन भी है, वॉइस भी है, सेंटेंसेस है, ट्रांसफॉर्मेशंस है, उसके बाद एडजेक्टिव से पूछना है, उसके बाद प्रीपोजिशंस है।
हम्म हम्म
तो बुक में समरी को देखना जरूरी होता है, उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 20 नंबर का ऑब्जेक्टिव को देखना है। उसके बाद आप सैंपल पेपर्स को पलटते रहिए, आप अपना पर्सनल जो नोट्स बनाया है उसको देखते रहिए। आपको ज़्यादा से ज़्यादा बर्डन नहीं लेना है, प्रेशराइज नहीं होना है, हल्के दिमाग से सोचो अंग्रेजी कुछ भी नहीं है, अंग्रेजी को आप यूं ही निकाल सकते हैं, अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
ध्यान रखिए कि आपकी जो लिखावट है ना सर, वो सुंदर होनी चाहिए। सच पूछिए ना तो आप क्या लिख रहे हैं नहीं लिख रहे हैं सामने वाले को पता भी नहीं था, आपका कॉपी चेक नहीं होगा अच्छी तरीके से। सुंदर हैंडराइटिंग इज मतलब बहुत ज़रूरी है वो। आप सबसे पहले जो क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं उसका मतलब समझना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप मतलब समझ में आ जाएगा आपको, ईजिली आप आंसर कर सकते हैं बहुत ही।
हम्म
तो आप ग्रामर पार्ट्स को स्किप मत कीजिए, ग्रामर में एक्यूरेट नंबर मिलता है। बहुत सारा जैसे बुक है तो बुक का इतना सारा चैप्टर है सर, तो क्या आप याद रख पाएंगे?
हम्म हम्म
सारा के सारा याद नहीं रख पाएंगे।
बिल्कुल।
सैंपल पेपर कुछ ही क्वेश्चन याद होगा, तो इसीलिए कुछ कुछ समरी वगैरह सब जो मैंने बताया उसको आप याद कीजिए थोड़ा बहुत, और फिर सैंपल पेपर पर ज़्यादा फोकस कीजिए। और राइटिंग स्किल की जहाँ तक बात है, पैसेज, पैराग्राफ, एप्लीकेशन, नोटिस, ये सबको बिल्कुल तीन चार बार देख लीजिए आप, ये छोड़ना ही नहीं है।
हम्म हम्म
अगर छोड़ दिए तो फिर दिक्कत हो जाएगा।
हम्म
ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ फिर से कि जो आ, समरी है ना सर, समरी में पाँच नंबर जो पूछा जाता है प्रोज और पोइट्री से, इस हाँ ये दोनों से समरी पूछा जाएगा, और दस नंबर का दोनों से क्वेश्चन रहेगा, जो लॉन्ग क्वेश्चन जिसको बोलते हैं, लॉन्ग टर्म लॉन्ग टाइप जो क्वेश्चन होता है उसको तीन चार बार आप देख लीजिए।
दोनों। लॉन्ग टर्म में, हाँ। लॉन्ग हाँ।
बहुत सारे सैंपल पेपर में दिया गया क्वेश्चन बार बार पूछे जाने वाला। फिर हिस्ट्री ऑफ English को देख लीजिए, पाँच नंबर का छूटना नहीं चाहिए। हिस्ट्री ऑफ English में क्या है, ये क्वेश्चन आना ही तय है, उसमें मॉडर्न या मिडल कुछ भी पूछ सकता है सर। तो आप Five five marks, पाँच नंबर का है ये।
कितना नंबर का आता है history of English? Five marks का।
आप सर पाँच नंबर देख लीजिए, राइटिंग स्किल में चले जाइए, पैराग्राफ में चले जाइए, नोटिस में चले जाइए, उसके बाद फिर ग्रामर पार्ट्स को देख लीजिए, उसके बाद जो जितना भी प्रोज जिसने लिखा है, प्रोज का नाम क्या है और किसने लिखा है, प्रोज में भी और पोएट्री में भी, ये दोनों को आप रट लीजिए, बिल्कुल आपको याद होना चाहिए।
हम्म हम्म
ये क्वेश्चन पाँच नंबर का आएगा ही है, हंड्रेड परसेंट के साथ मैं कह सकता हूँ, क्योंकि हर बार पूछता है, इस बार भी पूछेगा।
हम्म
तो प्लीज़ थोड़ा सा आप कॉन्सेंट्रेट होकर आप अपने नोट्स को रिवीजन कीजिए, सैंपल पेपर्स को आप प्रैक्टिस कीजिए। दूसरी चीज़, जो भी सर आपको पढ़ाए हैं, जो भी सर से सर से ज़्यादा सा टच में रहिए। अगर ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है तुरंत आप सर को कांटेक्ट कीजिए, मैं भी अवेलेबल हूँ सर, जब आप चाहे तभी मैं क्वेश्चन का आंसर दे सकता हूँ।
हम्म हम्म
लेकिन कोशिश कीजिए, बच्चे को ये भी, स्टूडेंट को ये भी मैं कोशिश करना बताना चाहूँगा कि अपने नोट्स को ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें, क्योंकि वो एग्जाम में वही लिख पाएगा जो उसके दिमाग में एडजस्ट होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे बताने से भी कुछ उसके दिमाग में नहीं रहेगा, आपके बताने से कुछ नहीं रहेगा, जो पढ़ेगा वो वही।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसीलिए मैं जो भी स्टूडेंट अभी एग्ज़ाम देने वाले हैं, कल से जो एग्ज़ाम होगी उसके लिए शुभकामना देता हूँ।
जी जी।
और दूसरी चीज़ ये भी बताना चाहूँगा कि प्लीज़ आप लोग ज़्यादा बर्डन मत लीजिए। बर्डन मतलब कि कैसे होगा नहीं होगा, परेशान हो जाते हैं, मोबाइल मोबाइल देखेंगे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अब कोई कोई वेट कर रहा है कि कॉल पे आएगा, मैसेज आएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा, देखना ग्रुप में भेजेंगे, ये करना वो करना, ये बहुत ज़्यादा हो रहा है सर।
हाँ, ये ये आजकल चला हुआ है।
इस चीज़ पर ध्यान ना दे, मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि आपका माइंड जो है ना, हाँ गलत होता है सर, ये माइंड आपका डाइवर्ट हो जाएगा प्लीज़।
हम्म हम्म। क्योंकि ये गलत भी होता है।
तो I am requesting you everyone कि आप जो भी नोट्स पढ़े ना वही काम आएगा। लेटर एप्लीकेशन वगैरह सब ढंग से आप देख लीजिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके पास ही है, कुछ समरी देख लीजिए, क्यों नहीं पास होंगे सर। अच्छे स्कोर 60 प्लस का मैं दावेदारी दे सकता हूँ आपको, हर बच्चे को 60 प्लस ही आएगा अगर थोड़ा सा अपना माइंड सेटअप कर ले। सर जिसकी अंग्रेजी बिल्कुल खराब ही है, लिख नहीं पा रहा, उसका राइटिंग भी खराब है, उसके बारे में क्या कह सकते हैं।
टाइमिंग पे कैसे ध्यान दे बच्चा?
आ,
क्योंकि बहुत बहुत बच्चे ऐसे भी होते हैं कि क्वेश्चन पढ़ने में ही टाइम निकल जाता है, क्योंकि अंग्रेजी तो पहले पढ़े नहीं है, तो उसको कैसे मैनेज करे?
सबसे पहले जैसे आपको क्वेश्चन पेपर हाथ में मिलता है, क्वेश्चन पेपर मिलने के साथ मैं कह रहा हूँ कि पाँच मिनट से सात मिनट का समय आप लेकर के पूरा का पूरा क्वेश्चन को देख लीजिए।
हम्म।
जो उसमें इजी राइटिंग स्किल पार्ट है ना, सेक्शन सी में, सपोज सेक्शन सी में दिया हुआ राइटिंग स्किल, जहाँ पे लेटर एप्लीकेशन नोटिस है, आपको आता है, ऐसे दिमाग में सेट करके गए, पैराग्राफ दिमाग में सेट करके गए हैं, ये चीज़ आता है और आप लिख भी सकते हो उसको। सबसे पहले सर सेक्शन डालो,
पहले उधर का छोड़ दो, पहले सेक्शन वो वाला बना लो।
सेक्शन सी डालो, सेक्शन सी डालो, राइटिंग स्किल में जितना आता है उसको कर डालो। आप जो क्वेश्चन आता है पहले उसको करो। जैसे मैं ये सजेस्ट करता हूँ हमेशा कि राइटिंग स्किल को पहले करना चाहिए, एप्लीकेशन लेटर ऐसे इसको पहले करना चाहिए। काहे के लिए जानते हैं सर, इसमें ज़्यादा नंबर है, पाँच नंबर का अगर थोड़ा बहुत गलती भी होता है तीन नंबर मिल जाता है, चार नंबर मिल जाता है, एक नंबर कटेगा।
हम्म हम्म हम्म
आप उस पर टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ऑब्जेक्टिव को पढ़ने में पूरा टाइम दे रहे हैं। ऑब्जेक्टिव को मैं कह रहा हूँ लास्ट में बनाओ, अगर ओएमआर सीट अलग से मिलती है उसके लिए अलग से आपको टाइम मिलेगा, लेकिन बात रही सब्जेक्टिव टाइप में, तो सबसे पहले राइटिंग स्किल को देखिए, स्कोर जहाँ पे ज़्यादा है उसको पहले हैंडल कीजिए। बाकी क्वेश्चन को जो नहीं आता उस पर क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, जो आता है कम से कम उसको तो कर लेंगे।
हम्म हम्म हम्म, सही बात है।
लास्ट में क्या होता है सर, जो क्वेश्चन आता है उसको भी हम लिख नहीं पाते हैं, हमारा टाइम निकल जाता है, पेपर निकल जाता है। लेकिन फिर से मैं आपको स्टूडेंट, सारे स्टूडेंट को बता देता हूँ कि जो चार चार पोइट्री में से है और ये प्रोज में से है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ को देखना बहुत ज़रूरी है। समरी लिखिएगा, इसमें नंबर आएगा आपका। और लॉन्ग आंसर अगर नहीं कर पाते हैं तो पहले ग्रामर सेक्शन को भी आप कर लीजिए, क्योंकि जैसे कि वॉइस है या फिर नरेशन है या फिर टेंसेस है या फिर ट्रांसफॉर्मेशन है, तो हर क्वेश्चन के बाद देखिए have has am is are, tense आप पढ़े हुए हैं, वॉइस आप पढ़े हुए हैं, नरेशन पढ़े हुए हैं, ऑप्शनल क्वेश्चन देता है। आप थोड़ा सा दिमाग स्थिर करके बनाने की कोशिश करेंगे, बन जाएगा। पाँच, पाँच छः या दस वैसे ट्रांसलेशन रहता है, तो ट्रांसलेशन सब मिक्सअप रहता है सर, हर टेंस से मिला जुला कर इंपरेटिव इंट्रोगेटिव किसी से भी कुछ उठा के पूछ देता है।
हम्म हम्म।
तो आपको यही सब चीज़ में अच्छा स्कोर मिल जाएगा अगर दिमाग से थोड़ा सा आप स्थिर दिमाग से सोचेंगे। हौच पौच हो जाता है दिमाग स्टूडेंट का उस समय में, बहुत बिल्कुल हो जाता है सर, स्पेशली English में क्या लिखेंगे क्या नहीं लिखेंगे।
हाँ वही है, वहाँ जाने के बाद। हम्म हम्म हम्म।
आप तो मैथ साइंस पेपर भर देते हैं, English में आधा से अधिक बहुत पेज खाली ही ऐसा रह जाता है।
कंफ्यूजन में रह जाते हैं।
इसीलिए तो थोड़ा सा अपना जो बोलते हैं उसको पढ़ने का तरीका, स्ट्रेटजी अपनाना चाहिए। एग्ज़ाम हॉल में बिल्कुल निश्चिंत होकर पहले पेपर देखो, रिलैक्स मूड में खुशी खुशी पहले पेपर को देख लीजिए, यहाँ से वहाँ तक चिल मारिए, दो मिनट का समय लीजिए, आराम से पेपर बनाइए, क्या दिक्कत है।
बिल्कुल, आप इसी तरह से जैसे अभी मिस्टर कुमार सर ने आपको बताया, अगर इस ढंग से आप स्ट्रेटजी को आप अपनाते हैं, पढ़ते हैं इंग्लिश खास करके, तो आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं अपने एग्जाम में।
और लास्ट में एक दो चीज़ मैं बता देता हूँ सर, <clears throat> जैसे कि स्पेशली 12th वाले जितने भी बच्चे जो इलेवेंथ सॉरी 12th का पेपर देने वाले हैं, उनको तीन चार चीज़ मैं नोट करवा देता हूँ, अगर वो नोट करना चाहते हैं नोट कर सकते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, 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 हाँ हाँ बिल्कुल, आप नोट कर लें।
21, जैसे कि 21 चैप्टर है ना, तो मैं सबसे पहले आपको प्रोज सेक्शन की बात कर रहा हूँ जो मैंने लिखा है। तो प्रोज सेक्शन में आप सबसे पहले how free, how free is the press, how free is the press, ये समरी को आप देख लेंगे प्रॉपर तरीके से, दो तीन बार लिख लीजिए आप, आपके सैंपल पेपर में होगा, देख लीजिए। दूसरा नंबर पे है ideas that help, ideas that have helped mankind, ये भी है। तीसरा है इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, इस समरी को देख लेना है। और द अर्थ, ये भी समरी को देख लेना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये इसी से इर्द गिर्द क्वेश्चन आएगा। अगर मैं बात करता हूँ प्रोज सॉरी पोएट्री सेक्शन का, तो पोएट्री सेक्शन में क्या क्या है मैं आपको बता देता हूँ फिर से। माय ग्रैंड ग्रैंड मदर्स हाउस, दूसरा है स्नैक, तीसरा है संग ऑफ my self, और चौथा है द मैस्ट्री कैट। और एक्स्ट्रा में अगर आप बात करते हैं तो एक्स्ट्रा में एक था sweetest love I don't go. तो ये सब इंपॉर्टेंट है जिनमें आपको चार या पाँच नंबर आने की संभावना है। हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकेंगे यही आएगा, लेकिन सर 95% की गारंटी है, 95% तक ये अनुमान लगा अनुमान लगा सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। ये आएगा ही आएगा,
These are the very very important. तो इस समरी को इसको भी देख सकते हैं। और फिर से मैं एक बार, अगर आप सिलेबस भूल चुके हैं तो मैं आपको याद दिला देता हूं फिर से। ग्रामर सेक्शन में भूलिएगा मत, जो अनसीन पैसेज है पैसेज को ढंग से पढ़ लीजिएगा, ऐसे राइटिंग को छोड़िएगा मत। उसके बाद नोटिस राइटिंग अगर आता है तो इसमें भी अच्छा स्कोर है, पाँच नंबर चार नंबर। लेटर को भूलिएगा नहीं। फिर से मैं आपको याद दिला देता हूं, जो आपका ग्रामर सेक्शन है, ग्रामर सेक्शन में टेन से क्वेश्चन दो नंबर का पूछेगा ही पूछेगा। अगर बात करते हैं ट्रांसफॉर्मेशन का, तो ट्रांसफॉर्मेशन सेंटेंस का जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है उसको आप रिवीजन कर लीजिए, सैंपल पेपर में सब लिखा हुआ है, आप पेज पलटते जाइए देखते जाइए। मॉडल ऑक्सिलरी में भी क्वेश्चन है और एक्टिव वॉइस से तो क्वेश्चन आना ही तय है, और आपका नरेशन से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। और लास्ट में आपको देखिए मैच करने वाला होगा, ऑप्शनल भी हो सकता है वो जो जिसको बोलते हैं आप ट्रांसलेशन, हिंदी टू इंग्लिश या इंग्लिश टू हिंदी, या तो हिंदी लिखा रहेगा या तो इंग्लिश लिखा, आपको उस हिसाब से करना है। तो सबसे पहले आप माइंडसेट, अभी हमारे बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, मुझे ऐसा उम्मीद है जो आप पढ़े होंगे वही जाके लिखेंगे, लेकिन हाँ मेरा इतना कोशिश है कि आप कम से कम इस पॉइंट को एक बार टच कर लीजिए, एक बार टच कर लीजिए, दोबारा रिव्यू कर लीजिए, एक बार रीचेक कर लीजिए, निश्चित रूप से स्कोर आने की अच्छी संभावना है।
नोट डाउन कर लें।
And I love and I wish you all the best for your papers.
Thank you sir, बात करके आपसे अच्छा लगा। बाकी मैं आपको बता दूं, अभी मिस्टर कुमार सर आपको जो बताए और आपको जो अभी लिखा रहे थे, अगर आप पाउस करके वीडियो को पाउस करके भी आप लिख सकते हैं, उस उस पॉइंट को अगर आप नोट कर लें और दोबारा से पढ़ लेते हैं तो मिस्टर कुमार सर का कहना है कि आप अच्छा स्कोर करके लाएंगे, है ना, आप अच्छे स्कोर करके लाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
बाकी इंग्लिश कोई हार्ड सब्जेक्ट नहीं होता है, अभी मिस्टर कुमार सर ने बताया। और बाकी लास्ट में मैं यही कहूँगा कि आपको अभी भी अगर कोई कंफ्यूजन लगता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आप कहेंगे तो दोबारा से हम मिस्टर कुमार सर को एग्जाम आपका जिस दिन जिस दिन हाँ जिस दिन पेपर होगा आपका उस दिन हम लोग लाइव भी आएंगे, तो आप सब हमसे वहाँ लाइव पे भी जुड़ सकते हैं। बाकी जी।
हम लोग हाँ हम लोग जिस दिन लाइव होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूँ। तो जिस दिन क्वेश्चन सॉरी जिस दिन पेपर होगा English का तो आपसे हमारी बात हो हाँ हाँ जी एक दिन एक दिन पहले होंगे जी हाँ जिसमें हम लोग सारे हॉट ट्रिक्स जो भी हॉट क्वेश्चंस है वो जो आने की संभावना उस पर एक बार फोकस करेंगे गो थ्रू कर लेंगे ठीक है।
जी। हम्म हम्म। पेपर होने से एक दिन पहले होंगे लाइव हम लोग, एक दिन पहले, हाँ। हम्म। बिल्कुल, तो आप अभी आराम से पढ़िए, आराम से जो जो भी एग्जाम हो रहा है आराम से एग्जाम दीजिए, और बाकी 2023 के इंटरमीडिएट एग्जाम के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक। मैं रिंकेश, आप देख रहे थे SM News Live, धन्यवाद।